Hello dear student, welcome back to here on this channel. तो आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा तो ऊपर आई बटन के अंदर आपको उसका लिंक मिल जाएगा, उसको वॉच करके आना, तभी आपको यहाँ पर कनेक्टिविटी मिलेगी, तभी समझ लगेगा। प्यार सी स्माइल से स्टार्ट करते हैं। जी आज के इस लेक्चर के अंदर हम एग्जाम्पल नंबर फोर को देखेंगे। एग्जाम्पल नंबर फोर है जी आपके सिंपल, आई थिंक आपने कर ली होगी, it is similar to the third जो हमने थ्री वाली करी थी वैसी हमारे पास आ रही है, ठीक है। यहाँ पर आपको सिंपल करना क्या होगा, इधर आपके पास A X square plus B Y square equal to C of Z दे रखा है और अजय इसके अंदर आपको यहाँ पर क्या मिल रहा है, आपको यहाँ से वन पी मिल रहा है। तो इसको आप कैसे फॉर्म कर सकते हो, चलो मैं थोड़ा सा आइडिया दे भी देता हूँ। इक्वेशन नंबर यदि हम फोर की तरफ चलते हैं, फोर के अंदर आपको दो इक्वेशन दे रखी है, आप कोण की इक्वेशन बनाना चाहते हो और वो कैसे बनती है, यदि आप होमोजीनियस कर देते हो तभी होगी। यहाँ पर एल एक्स आएगा, एम वाई है, N Z is equal to P. तो पहले तो आप यहाँ से वन बनाने की कोशिश करो, तो आपका L X M Y plus N Z over P जब आप करोगे तो आपका यहाँ से वन आ जाएगा। अजय जिस इक्वेशन को आप क्या करना चाहते हो, यहाँ पर देखो इसकी पावर टू है, इसकी पावर टू, लेकिन इसकी पावर वन है, तो आप इसको रीअरेंज करोगे A X square B Y square plus C, यहाँ पर आप माइनस कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, माइनस, और ये z है तो साथ में आप वन कर सकते हो is equal to zero, because one is always there, ठीक है, वन तो हर जगह होता है, तो आप ये चीज़ यहाँ पर लिख सकते हो। तो ए एक्स स्क्वायर आ जाएगा, B Y square minus C है और z, यहाँ पर वन की वैल्यू जे वाली आप यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर देना, तो आपके पास एल एक्स होगा, एम वाई होगा और एन जेड ओवर पी आ जाएगा, इज इक्वल टू आपका जीरो रहेगा। आप यदि एल्सम ले लेते हो तो यहाँ से आपका एल्सम लेने के बाद प्रॉपर क्या आ जाएगा, आपके पास P into A X square आ जाएगा प्लस वी वाई स्क्वायर आ जाएगा और माइनस का C Z into L X plus M Y plus N of Z, P आपका नीचे है तो दूसरी तरफ चला जाएगा, तो आपका आंसर इतना आ जाएगा। तो सर जी क्या जी हमारे पास बन रहा है होमोजीनियस? हाँ पक्का बन रहा है। यहाँ पर देखो आपका एक्स स्क्वायर वाला, जे वाई स्क्वायर वाला, आप जैसे ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो राजी आपको एल सी मिल जाएगा और एक्स जेड मिल जाएगा, आपको एम सी मिल जाएगा और जेड वाई मिल जाएगा, आपको माइनस का एन सी मिल जाएगा और जेड का स्क्वायर मिल जाएगा इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पर देखो पावर आपकी टू बन रही है, पावर दोनों को मिलाकर टू बन रही है, पावर टू मिल रही है, तो it is an homogeneous equation. तो जब ये आपकी एक होमोजीनियस बन जाएगी तो it is the required equation of the cone होगी, बहुत सिंपल है। तो राजी ऑन द सेम लाइन आपके पास यहाँ पर बहुत सारे इन चीज़ों इन है ना क्वेश्चन का आप, आप वीडियो को पॉज करके आप इनको नोट कर सकते हो क्वेश्चन को और खुद से करने की कोशिश करना, ट्राई करना, ठीक है। आप चाहते हो कोई पार्ट इसके अंदर हम कर लें तो यार कौन सा पार्ट कर सकते हो, मैं यहाँ पर आपको जे वाला पार्ट यहाँ से दिखा सकता हूँ, जैसे जे आपको दे रखा है, ठीक है, जे वाला इक्वेशन। अब यहाँ से एक क्वेश्चन उठाते हो और खुद से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं कि सर जी इसको हम लीनियर कैसे कर सकते हैं, इसको सॉरी होमोजीनियस कैसे कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको।
आप भी खुद से कॉपी पेन उठा कर रखा करो साथ में, ठीक है। ट्राई कर रहे हैं, हमने फिफ्थ का फिफ्थ पार्ट ट्राई करना है, बाकी तो आप फिर कर लेना, ठीक है। फिफ्थ का हम यहाँ पर फिफ्थ पार्ट करने वाले हैं, ठीक है। अब हमें गिवन क्या, खाली उसको लिखेंगे। हमें राजी गिवन क्या दे रखा है आपको, एक एक्स स्क्वायर दे रखा है, वाई स्क्वायर दे रखा, जेड स्क्वायर दे रखा, two u of x plus d is equal to zero number one है, और एक आपको दे रखा है एल एक्स है, एम वाई है और N Z is equal to P है, नंबर टू। तो राजी आप यहाँ से ना एक तो वन बना सकते हो, इक्वेशन नंबर टू आपको ये इंप्लाइज करेगी एल एक्स है, एम वाई है, एन जेड ओवर पी कर देना तो इज इक्वल टू वन आ जाएगा। ये तो सर जी हो गया, ठीक है। अब इक्वेशन नंबर वन को आप होमोजीनियस बनाएंगे with the help of three. Sir ji कैसे बनाना है, यहाँ पर पावर टू है, यहाँ पर पावर टू है, यहाँ पर पावर टू है, लेकिन यहाँ पर पावर वन है, यहाँ पर पावर जीरो है, लाइक यहाँ पर आपका कोई वेरिएबल है ही नहीं। तो आप क्या करोगे राजी, तो यहाँ पर आप x square y square z square लिख लेना, ठीक है। मैं पेन चेंज करके आपको दिखाना चाहूँगा। ये फिर आपका जो ना plus two u of x है, इसके अंदर एक पावर कम है, तो अब यहाँ पर हम वन यहाँ पर इंट्रोड्यूस करवा देंगे कि एक्स इंटू वन सेम ही रहेगा आपका, ये आपका यू है, ठीक है। और जो डी वाला आ रहा है ना उसके साथ तो कुछ है ही नहीं, उसके आप वन लगाएंगे लेकिन पावर टू लगा देना इज इक्वल टू जीरो। और फिर यहाँ पर वन की वैल्यू आप यहाँ पर ये पुट करोगे, एक वेरिएबल बाहर है और यहाँ पर सिंगल सिंगल वेरिएबल मिल जाएंगे, तो मल्टीप्लाई होने के बाद आपके पास वेरिएबल की पावर टू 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 आ जाएगी। और जब हम d के साथ बात कर रहे हैं, जो वन का स्क्वायर आप जी ऊपर वाले का स्क्वायर करोगे L x plus M y plus N z over P का, तो अपने आप आपका होमोजीनियस के अंदर रिजल्ट आएगा। तो खाली आपको इतना काम राजे यहाँ पर करना है। लास्ट स्टेप के अंदर मैं लिख देता हूँ सिंप्लीफाई, मेरे डियर स्टूडेंट आप खुद से कर लोगे, मेरे को इतना तो विश्वास है आप सभी के ऊपर, आप कर लोगे, ठीक है। लेकिन मैंने एक आइडिया देना था, मेरे को काफ़ी स्टूडेंट ने मैसेज करके सर आइडिया दे दो तो हमें बढ़िया लगता है, ठीक है, बाकी हम खुद से कर लेंगे, तो सही है, हम ऐसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर p है तो इसका आपका स्क्वायर हो जाएगा और इज इक्वल टू राजी आपके पास इक्वेशन जीरो रहेगी। तो it is the required equation. क्या सर इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं? हाँ, मैं बोलूँगा कि यदि आपके पास टाइम है तो प्लीज़ आप थोड़ा सा टाइम लगा के इन सभी ब्रैकेट्स को ओपन करके लिख सकते हो। आपके पास एक फुल बढ़िया वाली x square y square z square x y x z और जेड एक्स के अंदर बढ़िया वाली इक्वेशन फैंटास्टिक वाली आएगी, वो आपकी एक होमोजेनियस होगी। तो that will be the equation of required cone होगा। तो ये अभी तक हमने सिर्फ खाली दो पार्ट करे, तो आपका ये एग्जाम्पल नंबर फाइव वाला भी हो जाएगा, ठीक है, मतलब जो भी क्वेश्चन नंबर फाइव है, और ये सारे पार्ट इसके अंदर हमारे पास है। लेकिन उसके बाद हम सिक्स के पास चलेंगे, that is a very very important and good question, जहाँ पर बढ़िया वाला है, जो कि देखो जी एन यू के अंदर भी आ रखा है और पंजाबी यूनिवर्सिटी के अंदर भी आ रखा है। ये वाला ध्यान से करेंगे, एक क्वेश्चन सीखेंगे, उसके बाद आप कितने भी आपके पास आ जाएंगे आप लोग खुद से कर पाओगे आराम से। यहाँ पर आपको क्या दे रखा है कि find the equation of cone and vertex at the origin which passes through the curve this and this. तो राजी आपके पास यदि ऐसा कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप अपने माइंड को सेटअप करो कि यार सर जी इनको कैसे होमोजेनियस बना सकते हैं।
बहुत सिंपल है जी, आपके पास जो पहली इक्वेशन उसके अंदर x square y square z square आ रहा है, आपके पास दूसरी इक्वेशन के अंदर x square y square z square आ रहा है। तो हम इन दोनों इक्वेशन को आपस में माइनस कर देंगे, वहाँ से जो भी रिजल्ट बनेगा फिर अजय उस रिजल्ट को यूज़ करके हम आइदर इक्वेशन नंबर वन या फिर आप इक्वेशन नंबर टू को किसी भी एक को आप होमोजीनियस कर सकते हैं। पहले दोनों को हम सॉल्व करेंगे, वहाँ से जो रिलेशन आ जाएगा उसकी हेल्प के साथ किसी भी एक इक्वेशन को आप होमोजीनियस बनाने की कोशिश करेंगे और जब बन जाएगा जो रिजल्ट आएगा that will be our required equation. तो हम यहाँ से देखना चाहेंगे इसको कैसे करना है, ठीक है। यहाँ से मैंने क्वेश्चन नंबर आपके लिए सिक्स उठा रखा है, आप भी साथ में करना स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपको क्या मिल जाएगा राजी, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर हमें जो गिवन है पहले आप उसको लिखोगे थोड़ा सा ध्यान से। हमें एक्स स्क्वायर गिवन है, वाई स्क्वायर गिवन है, जेड स्क्वायर है, प्लस का एक्स है, माइनस का टू वाई और three of z is equal to four दे रखा है, नंबर वन है। दूसरी इक्वेशन हमें एक्स स्क्वायर दे रखी है, वाई स्क्वायर दे रखी है और जेड स्क्वायर दे रखी है। और डियर हमारे पास प्लस का टू एक्स है, हमारे पास माइनस का थ्री वाई है, हमारे पास प्लस का four of z is equal to five equation number two है। तो राजी आपने दोनों को क्या करना है, माइनस करना है, तो मैं साइन चेंज करने वाला हूँ, यहाँ पर दोनों को सब्ट्रैक्ट करूँगा, इधर माइनस आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, माइनस और माइनस आ जाएगा। राजी सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, जेड स्क्वायर से जेड स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको माइनस का एक्स देखने को मिलेगा, प्लस का वाई देखने को मिलेगा, माइनस का जेड देखने को मिलेगा और is equal to minus one देखने मिलेगा। आप यदि यदि यहाँ से माइनस को कॉमन निकाल कर दूसरी तरफ सेंड कर देते तो आपको x plus का मिल जाएगा, y minus का, z plus का और इज इक्वल टू वन भी आपको प्लस का देखने को मिलेगा। You can mark it is equation, it as equation number one. तो यहाँ पर आपको वन की वैल्यू मिल जाएगी। डियर अब आप क्या करोगे, आप किसी भी इक्वेशन को उठा लो, जैसे मैंने वन वाली इक्वेशन को उठा रखा है, मैं उसको होमोजेनियस करूंगा बाय यूजिंग ऑफ थ्री। आप लाइन लिख सकते हैं कि now we are going to make equation number one. मैं बोल रहा हूँ, आप एक लाइन लिख सकते हैं कि now we are going to make equation number one homogeneous by using of equation number three या फिर by means of equation number three, ठीक है। राजे खुश रहा करो, खुश रहने से सब कुछ सॉल्व हो जाता है। Every solution problem comes with its own solution, लेकिन सोल्यूशन हमें दिखेगा तभी जब वहाँ पर हम थोड़ा सा कूल माइंड के अंदर काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इक्वेशन आपको खाली एक वेरिएबल मिल रहा है एक्स, लेकिन हमें यहाँ पर पावर टू चाहिए, तो आप इसके साथ ना यहाँ पर वन लगा सकते हो, ब्रैकेट के अंदर खाली वन लगा दिया, ठीक है, because x into one one नहीं होता है। फिर माइनस का टू वाई था तो यहाँ पर भी आप वन लगा सकते हो, फिर आपके पास थ्री ऑफ जेड थे, यहाँ पर भी वन लगा सकते हो, दूसरी तरफ आपका फोर था तो वहाँ पर आप वन का स्क्वायर लगा सकते हो। और उस फोर को भी आप राजे क्या करो, लेफ्ट के अंदर लेकर आओ, तो मैंने माइनस का फोर कर दिया, दूसरी तरफ मैंने जीरो कर दिया। अब सर जी इस वन को क्या करेंगे राजे, ए वाली वैल्यू आप यहाँ पर सेट कर देंगे, तो आपको यहाँ पर एक्स स्क्वायर मिलेगा, वाई स्क्वायर मिल जाएगा, जेड स्क्वायर, तो एक्स के साथ आपको x minus y plus z मिल जाएगा, माइनस टू वाई के साथ आपको x minus y plus z मिल जाएगा और थ्री जेड के साथ भी आपको x minus y plus z मिल जाएगा और माइनस का फोर यहाँ पर भी आपको x minus y plus z का whole square is equal to zero मिलेगा डियर। तो ये जो इक्वेशन अभी आपके सामने बन रखी है ये आपकी एक होमोजेनियस इक्वेशन होगी। तो क्या सर जी इसको खुद से सॉल्व करें? तो मैं बोलूँगा हाँ बच्चों इसको आप खुद से सॉल्व करेंगे। सर जी कैसे करना, खाली आपने यहाँ पर ब्रैकेट को ओपन कर लेना, ठीक है। आपका यहाँ पर एक्स स्क्वायर आ जाएगा, इधर एक्स वाई आ जाएगा, इधर एक्स जेड आ जाएगा। सेम आपने यहाँ पर भी ओपन कर लेना, इधर भी ओपन कर लेना और आप इस इक्वेशन को भी ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आप सभी इक्वेशन को बहुत ही बढ़िया से प्यार से सेटिंग करके लिखना। एक्स स्क्वायर वाली टर्म आएगी, वाई स्क्वायर वाली आएगी, जेड स्क्वायर वाली आएगी, एक्स वाई वाली आएगी, वाई जेड वाली आएगी और जेड एक्स वाली होगी। वो ऑप्शन ऑप्शन आप अरेंज करके कर लेना। तो प्लीज़ इसको प्रॉपरली सॉल्व करना। पाँच नंबर का क्वेश्चन यदि आता है तो आपको वहाँ पर मेहनत करनी है और आपकी मेहनत के नंबर आपको यहाँ पर मिलेंगे। ऐसा नहीं कि स्मार्ट वर्क के मिलेंगे, हार्ड वर्क के भी वहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। तो इसको आप यहाँ से मैं आगे मूव कर लेते हैं। मेरे को पता है कि आप बच्चा पार्टी इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भी देखो इन्होंने पूरा प्रॉपर सॉल्व करके यहाँ पर इनका मेन आंसर जी आपके सामने दे रखा होगा, ठीक है। इक्वेशन नंबर मैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर रहा हूँ। इसके बाद और बहुत सारे क्वेश्चन नंबर आपको सेवन मिल जाएगा, एट मिल जाएगा, आप राजे वो सारे के सारे आपके पास सिमिलर क्वेश्चन रहेंगे, आप बच्चा पार्टी वहाँ से खुद से सॉल्व कर सकते हो। एक छोटी सी और एग्जाम्पल मैं यहाँ से आपसे शेयर करना चाहूँगा, नोट्स के अंदर नहीं है लेकिन यहाँ से हम खुद से कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको हिंट देना चाहूँगा, आपके पास एक ऐसा ही दे रखा है कि वो vertex उसकी दे रखी है, मेरे पास एट्थ क्वेश्चन रहेगा मतलब इसके बाद तो मेरे पास ए एक्स स्क्वायर दे रखा है, बी वाई स्क्वायर दे रखा है और सी जेड स्क्वायर दे रखा है is equal to one, equation number one है डियर। आपको यहाँ पर अल्फा एक्स स्क्वायर दे रखा, बीटा वाई स्क्वायर दे रखा is equal to two into Z दे रखा है, नंबर टू है। तो my dear student how can we solve this one कि आप इसको कैसे आगे लेकर जा सकते हो, ठीक है। अब थोड़ा सा ध्यान से देख रहा हूँ, आप इन दोनों को सॉल्व करने वाले हो, आप होमोजीनियस बनाना चाहते हो तो आप कैसे करोगे राजी। हम क्या करेंगे, जहाँ पर हमें वन दिख रहा है तो मेरा मेन मोटिव रहेगा इक्वेशन नंबर वन के लिए ए एक्स स्क्वायर है, बी वाई स्क्वायर है और C Z square is equal to one है। तो मैं वन को वन का स्क्वायर लिख कर इक्वेशन नंबर वन डैश ही छोड़ रहा हूँ, खाली वन का स्क्वायर करा। सर जी अब वन की वैल्यू कहाँ से निकालेंगे, तो मैं बोलूँगा कि यार आप इक्वेशन नंबर टू के पास जाइएगा, रिक्वेस्ट करना उसको, तो वहाँ को आपको alpha x square beta y square, ये जो टू जेड आपका इधर था हम टू जेड से डिवाइड यदि कर देते हैं तो आपको यहाँ पर वन देखने को मिल जाएगा इक्वेशन नंबर थ्री। तो राजी आप क्या करोगे, खाली यूज़ करना थ्री को किसके अंदर, वन डैश के अंदर आप यूज़ करोगे तो यहाँ पर आपको वैल्यू सेट करनी पड़ेगी इसकी, ठीक है। तो आपको ए एक्स स्क्वायर मिल जाएगा, बी वाई स्क्वायर मिल जाएगा, सी जेड स्क्वायर मिल जाएगा। दूसरी तरफ राजी आपको alpha x square plus beta y square over आपको दिया यहाँ पर टू इंटू जेड का होल स्क्वायर मिलेगा। तो अब आपको लगेगा कि सर जी एक तरफ तो पावर टू टू हुआ, लेकिन इस तरफ पावर टू टू और ऊपर स्क्वायर तो पावर फोर फोर हो जाएंगे, सर जी होमोजीनियस कैसे बनेगा ना। तो ये चीज़ माइंड के अंदर आती है कि सर जी होमोजीनियस नहीं होगा, तो थोड़ा सा सब्र रखना my dear student. यहाँ से आपको एक चीज़ और देखने को मिलेगी, ए एक्स स्क्वायर रहेगा, बी वाई स्क्वायर रहेगा और सी जेड स्क्वायर। अब इस यहाँ पर फ्रैक्शन है ना, तो आप न्यूमिनेटर को ऊपर रखो A x square beta y square का होल स्क्वायर और डिनोमिनेटर का आप स्क्वायर ओपन करेंगे तो आपको फोर जेड स्क्वायर मिलेगा और इस फोर जेड स्क्वायर को आप अपनी लेफ्ट साइड के अंदर लेकर जाएंगे, ठीक है। तो फोर जेड स्क्वायर आपका बाहर आ जाएगा, अंदर a x square b y square and plus c z square आपको मिलेगा और इधर आपको alpha x square beta y square का होल स्क्वायर देखने को मिलेगा। तो जब आप स्क्वायर खोलेंगे तो आपको पावर फोर में मिलेगी, या एक्स की पावर फोर आ जाएगी, वाई की पावर फोर और मल्टीप्लाई करके पावर फोर। अब आप लेफ्ट में देखेंगे तो राजी अंदर पावर टू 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 आ, लेकिन बाहर भी हमें जेड स्क्वायर देखने को मिल रहा है जिसकी पावर हमारे पास कितनी राजी टू आ रही है, ठीक है। अंदर भी टू पावर और बाहर भी टू है, तो आपके पास कंबाइन हो गया आपको पावर फोर मिल जाएगी यहाँ पर, ठीक है। तो इन this way आपकी जो इक्वेशन बनेगी वो एक होमोजीनियस इक्वेशन बनेगी और होमोजीनियस इक्वेशन है रिप्रेजेंट एन अ कोन, तो आपका काम यहाँ से हो जाएगा आराम से। तो thank you for watching this one. Next move कर लेते हैं एक और बढ़िया सी एग्जाम्पल की तरफ, ठीक है। तो सॉल्व करके आपने आंसर लिखने हैं। अब इसके बाद ना ये एक बढ़िया एग्जांपल यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, इसको थोड़ा सा ध्यान से करना है। क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका टेन आ रहा, थोड़ा सा ध्यान से करना, ठीक है। अब यहाँ पर बोल रहा है कि find the equation to a cone जिसकी vertex आपकी origin पर हो और उसका बेस सर्कल जो आ रहा है, जो उसकी गाइडिंग करवा रही है वो आपकी इन दोनों की इंटरसेक्शन से बन रही है। तो आप पहले तो सिर्फ अपने सम को इतना देखेंगे कि x इक्वल टू ए दे रखा है, y square plus z square equal to b square दे रखा है, खाली इसको सॉल्व करके आपको एक कोन की इक्वेशन बनानी है, ठीक है। इक्वेशन आप वहाँ से लिख लिया करो, जब भी मैं वीडियो को क्वेश्चन के ऊपर लेकर जाता हूँ तो आप वहाँ पर वीडियो को पॉज करके कर लेना, ठीक है। अभी हमारे पास गिवन क्या है राजी, मेरे पास जो गिवन है वो हमारे पास दे रखा है हमें राजी, एक तो हमें x इक्वल टू ए दे रखा है और एक हमें y square plus z square is equal to b square आपको दे रखा होगा। अब कैसे इसको होमोजीनियस कर सकते हो, खाली सिंपल यहाँ पर x ओवर ए को मैं वन कर सकता हूँ, इधर मेरे पास वाई स्क्वायर है, z square equal to b square, तो इसके साथ मैं वन का स्क्वायर लगा सकता हूँ। तो ये वन की वैल्यू यहाँ पर मैं सेट करूंगा तो वाई स्क्वायर आ जाएगा, जेड स्क्वायर आ जाएगा is equal to b square into x over a का स्क्वायर आ जाएगा। और my dear student आपको वाई स्क्वायर जेड स्क्वायर यहाँ पर b square x square over a square देखने को मिलेगा। और यदि आप इसको और बढ़िया करना चाहते हो तो आपको यहाँ से मिल जाएगा a square y square a square z square, और यहाँ से आप माइनस इस तरफ लेकर आएंगे एक्स स्क्वायर ये वाला is equal to zero. तो आपको ये एक इक्वेशन मिलेगी जो कि होमोजीनियस आपके पास आ रही है in x y z equal to zero, ठीक है। तो ये आपका क्या होगा, equation of cone आपको यहाँ से आराम से देखने को मिलेगी। अब ये तो हो गया हाफ क्वेश्चन कि आप equation of cone यहाँ से सर जी हम बना लेते तो फिर आगे क्या होगा। तो यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके सब पूरे के पूरे आंसर को नोट कर सकते हो जिन्होंने नोट बनाने होते हैं, ठीक है, जूम करके कर सकते हो।
अभी तक हमने इतना काम करा कि हमारी equation of cone राजे जहाँ से बनकर रेडी हो जाती है, लेकिन उसके बाद जो आपका क्वेश्चन फिर से एक बार स्टार्ट होता है और उस क्वेश्चन के अंदर हमें क्या दे रखा है कि फर्दर शो करें the section of the cone by a plane जो कि parallel to the plane X Y होता है, X O Y. X O Y plane जिस प्लेन के अंदर आप बैठे रहे वो उसका एक एक्स एक्सिस है, लाइक जिस आप फ्लोर के ऊपर बैठे हो तो आप नीचे देखो, एक आप एक को आप एक्स एक्सिस ले लो, एक वाई एक्सिस है ना। अब ये एक नीचे प्लेन है, इस प्लेन के पैरेलल जितने भी प्लेन होंगे उनकी इक्वेशन आप कैसे बना सकते हो। Any plane which is parallel to X O Y वो आपका क्या होगा, वो जेड को कट करेगा कहीं ना कहीं पर, तो उसकी equation z is equal to something constant होगी, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान से करना, हमें ये शो करना है कि आपका नंबर वन जो कोन बन चुका है ना, यदि उस कोन की आप इंटरसेक्शन लेते हो फर्दर किसी ऐसे प्लेन के अंदर, प्लेन के साथ जो कि पैरेलल टू एक्स ओ वाई आएगा, तो जो आपका कोन का वो सेक्शन होगा जिसके जो कट करा वो एक आपका हाइपरबोला बन जाएगा। हम ये चीज़ यहाँ पर शो करना चाहते हो। तो राजेश यहाँ पर इन्होंने क्या लिखा है इसके आगे कि कोई भी इक्वेशन आप यदि लिखते हो किसी प्लेन की जो कि parallel to X O Y होता वो z is equal to K होता। अब बच्चे बोले कि सर जी समझ नहीं आया यहाँ पर कैसे आपने बोला, तो मैं आपको समझाने के लिए छोटी सी डेमो देता हूँ, ठीक है। आप लोगों ने बचपन के अंदर कर रखा होगा, यदि आप यहाँ पर काम करते थे, लाइक आप यहाँ पर एक्स में इसको एक्स एक्सिस मान लेता हूँ, इसको मैं वाई एक्सिस मान लेता हूँ, ठीक है। अच्छा, यदि आपको कोई भी लाइन ड्रॉ करनी होती थी पैरेलल टू आप वाई एक्सिस करना चाहते हो तो आप कैसे करते थे? तो यदि मैं लिख लूँ कि आप एक चीज़ ड्रॉ करो एक्स इक्वल टू टू, तो जब यहाँ पर मान लो आपका पॉइंट वन है, इधर पॉइंट टू, इधर पॉइंट थ्री, तो जब आप एक्स इक्वल टू टू की बात करते हो तो आपकी एक ऐसी लाइन बन जाती थी एक्स इक्वल टू टू। तो अब ये जो लाइन आपके पास आ रही वो पैरेलल टू वाई एक्सिस है। इसका मतलब यदि आप एक्स वाई प्लेन के अंदर बात करें और आपको वाई एक्सिस के पैरेलल लाइन लेनी है तो आप x equal to something constant कर दो, और ऐसे यदि आप एक्स एक्सिस के पैरेलल कोई भी लाइन ड्रॉ करोगे तो राजी वो आपकी खाली वाई को कट करेगी किसी ना किसी पॉइंट के ऊपर। लाइक उसका एक्स वाला तो चेंज होता चला जाएगा, जैसे उसकी एक्स की वैल्यू यहाँ पर वन आ गई, टू आ गई, थ्री आ गई, फोर आ गई, इस तरफ माइनस वन माइनस टू चलती चली जाएगी किसकी एक्स की वैल्यू, लेकिन वाई की वैल्यू जो आपने मान लो कि यहाँ पर के फिक्स कर दी उसकी वाई तो फिक्स ही रहेगा। तो यदि आप y is equal to K लिखते हो तो इसका मतलब क्या होगा sir ji, y equal to K तो प्लॉट कैसे करोगे? तो my dear student आप इसको ऐसे लिख लेना zero x plus y is equal to K, और यहाँ पर एक छोटा सा आप बॉक्स बना सकते हो, उस बॉक्स के अंदर आपको बहुत सारे पॉइंट्स मिल जाएंगे। जैसे आप यदि यहाँ पर x और y लिखते हो, आप x को मान लो कि आपने वन लिया, अब x को यहाँ पर आप वन रखोगे आपका वन इंटू जीरो जीरो तो y की वैल्यू k ही आएगी। आप x को टू रखोगे y की वैल्यू k ही आएगी, आप x को माइनस टू रखोगे y की वैल्यू k ही आएगी। फिर इन पॉइंट को आप ग्राफ के अंदर प्लॉट करना और वहाँ से एक लाइन आपके पास बन जाएगी ऐसी। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि अभी आप क्या करना चाहते हो, हम एक ऐसा प्लेन बनाना चाहते हो जो कि एक्स ओ वाई के पैरेलल होना चाहिए। तो इसका मतलब एक्स ओ वाई के पैरेलल तो फिर z is equal to K वाला ही आपका होगा। लाइक आप जीरो एक्स कर दो, जीरो वाई कर दो, plus one z is equal to K. अब आप एक्स वाई जेड को कुछ भी पुट करते चले जाना, आपके पास ऑलवेज सॉरी आप एक्स वाई को कुछ भी पुट करते चले जाना, आपके पास जेड की वैल्यू के ही आएगी। तो ये जो प्लेन आपका बनेगा वो पैरेलल आपका बनेगा एक्स ओ वाई प्लेन के, ठीक है। तो ये यहाँ से मैंने आपको समझाना था।
तो इतना काम हो गया। तो पहले तो खाली प्लेन की equation z is equal to k मैंने फॉर्म करी, यहाँ पर इक्वेशन नंबर थ्री आपने दोनों को सिंप्लीफाई करना है और यहाँ से बताना है कि हमारे पास इक्वेशन जो कट करके बनती है, इंटरसेक्शन वाला पार्ट बनता है, वो हमारे पास क्या है। अभी हमारे पास कोण की equation a square x y square था और ए स्क्वायर जेड स्क्वायर था और माइनस का b square x square is equal to zero था और एक हमारे पास z is equal to k बन रही है, ठीक है। आप इन दोनों को सॉल्व कैसे करोगे, तो यहाँ पर आपको z को पुट करवा देना है खाली, तो आपका ए स्क्वायर आ जाएगा, वाई स्क्वायर आ जाएगा, ए स्क्वायर आ जाएगा, के स्क्वायर आ जाएगा, माइनस का b square x square is equal to zero. और ये आप इसको कैसे लिख सकते हो, आपका ए स्क्वायर आ जाएगा, वाई स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर एक्स स्क्वायर, और ये जो के वाला पार्ट आप इसको दूसरी तरफ सेंड कर सकते हो, माइनस का ए स्क्वायर के स्क्वायर, और यदि आप यहाँ से डिवाइड कर देते हैं राजे, डिवाइडिंग बाई आप minus a square k square से डिवाइड कर दो पूरी इक्वेशंस को, तो आपका a square y square over minus a square k square आ जाएगा। इधर भी आपका minus b square x square था तो नीचे minus a square k square आ जाएगा और इस तरफ आपका प्रॉपर वन मिल जाएगा, ठीक है। तो अब जब आप इसको सेटिंग करोगे, यहाँ से माइनस माइनस का आपका कट हो गया, तो ये वाला पोर्शन आपका आगे लिख सकते हैं हम कि यहाँ से a square k square x square वाला पहले आ जाएगा, वाई वाला नेगेटिव तो मैंने बाद में शो करना, वाई वाला तो आपका कट ही हो जाएगा, तो खाली y square over k square आपको देखने को मिलेगा। अब जो हाइपरबोला की इक्वेशन होती है जी, उसके अंदर आपको पता ना एक्स स्क्वायर ओवर समथिंग का स्क्वायर, तो ये बी स्क्वायर यदि आप नीचे लेकर जाएंगे रेसिप्रोकल के अंदर तो आपको ऐसे मिल जाएगा, a square k square over आप इसको बी स्क्वायर ऐसे लिख सकते हो, और माइनस का वाई स्क्वायर ओवर आपका के स्क्वायर आ जाएगा इज इक्वल टू वन। तो ये आपके पास क्या रहती है, इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला आपके पास रहेगी, it is an equation of hyperbola. तो यहाँ से आप भी लिख सकते हो और वहाँ से जैसे हमने सॉल्व करा वहाँ से आप लिख सकते हो। तो इस वाली वीडियो के अंदर आज हमने देखो क्वेश्चन नंबर फोर को डिस्कस करा, फिफ्थ का एक पर्टिकुलर पार्ट करा, सिक्स एग्जाम्पल करी, फिर मैंने एट्थ आपको करवाई, अभी आपको जो टेंथ वाली एग्जाम्पल कराई। तो टोटल पांच क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर दिए रखे हैं। मानकर चलते हैं भगवान की कृपा के साथ, वाहिगुरु जी की कृपा के साथ आपको ये पांचों के पांचों समझ लगे और इन पांच की हेल्प के साथ आप और ट्वेंटी फाइव आराम से कर पाओगे, ठीक है। और यहाँ से यदि आपका कॉन्फिडेंस गेन हुआ है और आपको अंडरस्टैंडिंग हो गई कि सर, और आपको लगता है ऐसा कि yes sir I can do this, तो आप नीचे एक कमेंट सेक्शन के अंदर जाकर लाइन लिख सकते हैं कि yes sir I can do this. तो वहाँ से वो मोटिवेशन सभी स्टूडेंट के अंदर ट्रांसफर होगी जो इस लेक्चर को देखेंगे, या फिर कुछ स्टूडेंट देखने से पहले कमेंट रीड करते तो आपका एक छोटा सा कमेंट बहुत स्टूडेंट्स को मोटिवेशन दे सकता है। तो होप सो मानकर चलते हैं कि जिस बच्चे ने लास्ट तक देखा होगा उसने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया तो प्लीज़ आप कर सकते हो। We need your support to grow this channel. हम इसको एक ऊपर लेवल तक लेकर जाना चाहते हैं, इसके अंदर इतना कंटेंट भरेंगे कि यार हर एक बच्चा जहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट रीड कर स्टडी कर सके। If you want to support us, तो please share and subscribe this channel. Thank you for watching this one. God bless us. Take care. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ एक प्यारी सी स्माइल के साथ।